ओम शान्ति 13 दिसंबर 2001 की बाबा दी साकार मुरली बाबा ने किया मिठे बच्चे स्रेश्ट बनना है ता शिरी मत ते पूरा पूरा चलो शिरी मत ते ना चलना ही सबतो वड़ी खामी है बाबा की केंदे है मिठे बच्चे स्रेश्ट बनना है ता शिरी मत ते पूरा पूरा चलो शिरी मत ते ना चलना ही सबतो वड़ी खामी है प्रशन है कितना बच्चे दा गला घुट जान्दा है बुद्धी तो ग्यान निकल जान्दा है बाबागंदेवी केडे बच्ची है, वी जिन्नादा गला घुट जन्दा है ते बुद्धीतो ग्यान निकल जन्दा है उत्तर है जो चल्दे चल्दे अपवित्तर बन जन्देने पड़ा इनू छड़ बापनू फार्कती दे दिन्देने ओन्ना दी बुद्धी तो ग्यान निकल जन्दा है जोदों तक निर्विकारी ना बने, ओदों तक अविनाशी ज्यान बुद्धी विच बैठ नहीं सकदा, बुद्धी दा ताला खुल नहीं सकदा, पतित बनन वालें द्या, खान पान भी गंदा हो जान्दा है, ओहो मायावी मनुश्य नू जाके मिल जान्दे ने, फिर गला ही घुट जान्दा है, किसे नू वी ग्यान सुना नहीं सकदे, गीत हैं तो हानू पाके असी जहान पाले आ, ओम शान्ती, एहे गीत कौन गारे ने, जीने बाप नाल तिन्ना जहान दी बाश्याई ले लिती है, उनू कोई हटा ना सके, सानू कोई हटा नहीं सकदा, और थात काल खा नहीं सकदा, ते नाहीं सा डी राजाई नू कोई ले सकदा है, बच्चे जान्दे ने, असी उस मालिक तो वर्सा ले रहे हैं, बाप नू मालिक भी केंदे ने, क्योंकि उस मालिक तो की मिलदा है, याद करिये, ओदा नाम रूप की है, कुछ भी पता नहीं, मालिक ता स्रिष्टी दा मालिक ठैरेया न, ओहो होया रची ता, असी होये रचना, बाबा रचना रच दे है वारिसा दी, बाबा केंदे बाबा रच दे है वारिसानू अथवा बच्यानू, फिर उन्ना नू बाब दे मालिक बन जान देने, बच्चे कहन देने, मेरे बाब दे जो जायदाद है, ओदा मैं मालिक हाँ, बाब ता ऐस तरह नहीं कहनगे, कि बच्चे दी जायदाद दा, मैं मालिक हाँ, ता एहे वड़ी समझन दियां गल्ला है, सैंसिबल बच्चे ही समझ सक्देने, ब तो देही अभिमानी हो तह रतन ठैर सकना, देही अभिमानी होके रहना है ते बाप तो वर्सा लहना है तो उस बापनूं याद करना है जिवे लोकिक बाप बच्चे अनू प्यादा कर देने तब बच्चे मालिक बन जान दे हैं बच्चे कहनगे मेरा बाप ते बाप कहेगा मेरे बच्चे प्रन्तु बच्चे दे कोलता कुछ है इनी उनू तब बाप दी मलकियत मिल दी है बाप ऐस तरह कदे नहीं कोगा कि बच्चे दी मलकियत मेरी है बाप समझान देने बच्चे मेरी मलकियत दे मालिक ने ता एहे बड़ी तारना युक्त गल्ला ने तारना नहीं हुंदिया ता क्योंकि खामिया ने समझना चैंदा है मेरे विच बोट खामियने नंबर वन खामिय है जो शिरी मत ते नहीं चल दे शिरी मत तो ही स्रेष्ट बनना है शिरी मत रायोग सिखलान दे है शिरी मना निराकार भगवानुवाच ऐसले असी परशन पुछ देँ हा कि ज्यान सागर पतीत पावन परंपिता परमातमा नाल तो हड़ा की संबंद है एहे बोट वड़े वड़े बोड़ ते लिख देना चैंदा है कि परमातमा है स्वरग दा रचीता तो जिन्ना दा प्रमात्मा नाल संबंद होएगा ओहोवी जरूर स्वर्ग दे मालिक बा नहीं जानगे बाप आके बच्चे नू सलाम करदेने सलाम मालेकम बच्चे बच्चे केंदेने मालेकम सलाम असी ता सिरफ ब्रमंड दे मालिक हां, तुसी ब्रमंड ते विशव दोना दे मालिक बंदे हों ऐसले बाबा बच्चियानू डबल सलाम करदेने इक ही बेहद दा बाप तो हड़ी किन्नी निशकाम सेवा करदेने लोकिक बाप निशकाम नहीं हुंदे, उन्ना नू आश रेंदी है कि असी बान प्रस अवस्था विच जावांगे, तब बच्चे सा ड़ी सेवा करणगे असुलता एहे काईदा सी, कि बच्चे बाप दी सेवा करदे सी अज कलता पैसी उड़ा दिन्देने तुसी बच्चे जान दी हूं कि सा नू एहोजी बादशाई मिल दी है बाप दों लक्षमीन रेंदे लइवी लिखो कि एनना नू जान दे हूं एनना नू एहे सुर्ग दी बादशाई की ने दिती जरूर सुर्ग स्थापन करणवाले ने दिती होएगी पुरानी दुनिया ता जदों पुरानी दुनिया हो तहीं ता नई दुनिया स्थापन करांगे ता लक्ष्मीन रैन ने इहे वर्सा पाया शिरी मत ते चलन नाल शिरी मत राज योग ते सहज ग्यान सिखलांदे है जेनो समझा निया उहो राजा बन जांदेने पहले नंबर विच शिरी क्रेशन उसने की एहोजा करम किता जो आपदे माबाप तो भी जासी मर्तबा पाया ओहो महाराजा महारानी कित्थे सी जीदे कोल क्रेशन दा जनम होया जोदो तक निर्वेकारी होके नई रवांगे उदो तक अविनाशी ज्यान बुद्धी विच ब्याठ नहीं सागदा बुद्धी दा ताला खुलदा ही ओदो है जोदो पवित्तर रहन्दे हाँ ऐ पवित्तर बनन नाल सब बुद्धी तों निकल जाओगा बोत बच्चे फारगती दे दिन्देने पड़ा इन्नू छाड़ दिन्देने ओहो फिर कदे किसनू ज्यान सुनाना सकन पतीत बन जान्दे खान पान भी गंदा खान्दे माया भी मनुष्य तोंनू जाके मिल देने उन्ना दा गला ही गुट जान्दाने एहे गलावी शाश्त्रा विच्च है ब्रिन्दा बन विच्च रासादी हुंदी सी, मना करदिन्दे सी किसनू सुनाओंगे तो गला घुट जाएगा एहे है ज्यान्दी गल अगर फार्कती दित्ती जाके निंदा करदी हां तो गला घुट जान्दा है केंदी हाना सत्गुरुदा निंदक थोर ना पाई बाप केंदे ने स्रिष्टी जदो पतित पुरानी हो जान्दी है ओधों ही में आन्दा हाँ मनुश्यनू तमो परदान बनना ही है जो करतवे करांगे वो उल्टा ही करांगे क्योंकि उल्टी मत मिल रही है अग्ये भरष्टाचारी अक्षरी नहीं सी सन्यासी विकारांदा सन्यास करदे है पावन बनन दे लई तब पहला पहला एहे गल समझानी है कि परम पिता परमात्मा नाल तो हडा की संबंद है सब पगवान नू याद करदे ने पगवान केंदे ने मैंनू सारे पगत प्रिये ने क्योंकि उन्ना सार्यानू मैंनू ही गती सदगती देनी है उस समझदेने पगवान आके पगतानू पगती दा फल दिन देने ऐसले पगत पगवाननू प्रिये ने बाबा समझान देने तुसी दुरगती नू पाया है हुन मैं सदगती देन आया हाँ, पगती तो बाद पगवान ने आना है जरूर, मैंनू बाबा कहन दे, मैंनू पहले पहले पगती दा फल देना पहन दा है, ता शुरू तो लेके जेडे मेरे पगतने बाबा कहन दे, ओ अनेक का दे पगती कार दे हैं, तुसी मेरे प्यारे ते पगती शुरू हो गई, ये वी ड्रामा है, मैं ता सार्यादी सदगती करदा हा, हुन तुसी मेरी मत ते चल दे उना, मत देन दे लई, जरूर मैंनू आना पेंदा है, नहीं ता कि मैं सदगती दा रस्ता दसा, मैं इस पहले नंबर दे पगत दे तान वीच आन दा हा, ता एहे है नंदी गन, शिवदे मंदिर वीच सामने नंदी गन वी रख देने, ता हुन विचार करो कि परम पिता परमातमा बैल दे तान वीच ता नहीं आऊगा, राज योग बैल द्वारा कि में सिखलाऊगा, ज्यान सागर बैल वीच परवेश करन गे कि, हुन तुसी ज्य ज्यान वान बन दे हों, शिरी मत ते चल के लक्षमीन रैन सूर्य वंशी राजारानी बन रहे हों, ता उस राजधानी नों कोई सड़े तों खो न सके, ना कोई तुफान लग सके, असी अमर पुरी दे मालिक बन दे हां, एहे मृत्तू लोक हैं, अमर नाथ बाबा ही कालते जीत पहनान वाला है, ओदा पाट अलग है, तुसी सारे पारवतियां हो, मैं अमर नाथ हां, असी कदे जनम मरन वीच नहीं आंदे, अमर पुरी स्वरगदा मालिक तुहानू बनादा हां, पारत वासिया नों बेकूंठ बोत प्यारा लागदानी, केंदे नी फलाना बेकू सच मुच ता सत्यूग विच होएगा, जो दो सत्यूग है, ता पुनर जनम भी सत्यूग विच ही लेंदे हां, फिर त्रेता विच आननी हां, ता पुनर जनम भी त्रेता विच लेंदे हां, फिर द्वापर विच आननी हां, ता पुनर जनम भी द्वापर विच लेंदे हा प्रन्तु ऐस्तरा थोड़ा ही हो सक्दा है जो मरन गे कलियुग विच पुनर जनम लेन गे सत्युग विच स्वर्ग विच जनम लेन दे रहे एदा मदार है पढ़ाई तब बाप केंदे है कि मैं तो हानू स्रिष्टी दा मालिक बनादा हां मैं निश्कामी हां असी विचव दा मालिक नई बांदे अच्छा मिठे मिठे सिकी लदे बच्चयां परती मात पिता बाप दादा याद प्यार ते गुड मॉनिंग रोहानी बाप दी रोहानी बच्चय आनू नमस्ते, रोहानी बच्चेयाँ दी, रोहानी बाप दादा जेनू याद प्याद, गुड़ मॉर्निंग दे नमस्ते, शुकरिया बाबा, शुकरिया तारना दे लई मुख्य सार हैं पहला स्रेष्टाचारी बनन दे लई आवदियां सारियां खामियां कड सदा शिरी मत ते चलना है बुद्धी विच्च ग्यान रतना दी तारना देही अभिमानी बन के करनी है दूसरा आवदी कथनी ते करनी इक करनी है ग्यान दी तारना दे लई सारियां नाल मों कड इक बाप विच्च ही मों रखना है वर्दान है बाप दादा दे नाल सदा माया नू दूर तोही मुर्चिद करन वाले माया जीत जगत जीत भव बाप दादा दे नाल द्वारा माया नू दूर तोही मुर्चिद करन वाले माया जीत जगत जीत भव जीवे बाप देश नहीं बने हो ऐसी तरह बाप नू साथी बनाओ ता माया दूर तोही मुर्चिद हो जाएगी शुरू शुरू दा जो वाइदा ने कि तोहाड़े नाल खामा तोहाड़े नाल बैठा तोहाड़े नाल ही रूनू रिज़ामा इस वाइदे परमान सारी दिन चर्या विच्च हर कारय बाप दे नाल करो ता माया डिस्टरब करने सबड़ी उस दा डिस्ट्रक्शन हो जाएगा ता साथी अनू सदा साथ रखो साथ दी शक्ती नाल ते मिलन दे मिलन विच्च मगन रैन नाल माया जीत जगत जीत बन जामांगे सलोगन है आप दी उच्ची वरिती नाल पर विर्ती दी परे स्थीतियानू चेंज करो आपदी उच्ची वरिती नालव पर विर्ती मन घर परिवार्दिया परिस्थीतियानू चेंड करो अच्छा ओम शांती